What up jumpers, आज से कुछ महीने पहले मैंने एक हॉरर गेम बनाया था प्यारी नानी, जिसका वीडियो तो अच्छा चला बट उसका गेम एक्चुअली अच्छा नहीं चल पाया because the crash ratio. Her hundred percent installs में ten to thirty percent devices में गेम क्रैश होता था। मैं तो अपनी वीडियोस में मजाक में बोलता था कि गेम क्रैश हो जाएगा, बट मुझे क्या पता सच में क्रैश हो जाएगा बे। बट इंटरेस्टिंग चीज ये है, जो मैं बहुत ज्यादा बोलता हूँ वो एक परसेंट भी नहीं हुआ। Yes blast. But actually main चीज ये नहीं है, मेन चीज है इन दोनों वीडियोस का कमेंट सेक्शन। भाई मल्टीप्लेयर गेम बनाओ ना, can you make multiplayer horror game, P U B G multiplayer game बनाओ, make a game like Minecraft with high graphics and multiplayer.
Multiplayer भाई एक बैटल multiplayer
So I think मेरे पास भी कोई ऑप्शन नहीं है, let's make a horror survivor game. ये मेरा फर्स्ट टाइम नहीं है कि मैं एक मल्टीप्लेयर गेम बना रहा हूँ। मैंने पहले भी दो मल्टीप्लेयर गेम्स बना के रखे हैं। एक मल्टीप्लेयर टी डी एम जो मैंने आज तक पब्लिक नहीं किया क्योंकि उस गेम में बग्स बहुत ज्यादा है, एंड सेकंड गेम मैंने बनाया ड्रंक गेम्स, जिसमें सिर्फ ट्वेंटी प्लेयर्स की लिमिट है एंड सिंगल प्लेयर गेम बनाना बहुत ईजी होते हैं, बट मल्टीप्लेयर गेम्स पूरे दिमाग की ऐसी की तैसी कर देते हैं। वह भाई चुप चमड़े, मुझे पहले से ही सब पता चल जाता है कि कौन कौन क्या क्या बोलने वाला है। मैंने तीन साल घर में रह के इतनी तपस्या कर ली है कि अब मैं अंतर्यामी बन चुका हूँ। बक स्वाहा। वह भाई आपका गेम खेलने की वजह से मैं एग्जाम में फेल हो गया और मुझे सिर्फ आपकी वजह से घर वालों ने घर से निकाल दिया है।
बक स्वाहा, बक स्वाहा, बक स्वाहा।
अब आप ही बोलो मैं कहाँ जाऊँ? भाड़ में जाओ। बक स्वाहा, बक स्वाहा, बक स्वाहा, बक स्वाहा, बक स्वाहा। आउट ऑफ the topic, तो मैं ये कह रहा था कि मल्टीप्लेयर गेम बनाना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट मैंने ऑलरेडी दो मल्टीप्लेयर गेम बना के रखे हैं तो मेरे लिए ये थोड़ा इजी होगा मे बी। सो मैंने सबसे पहले unity का नया प्रोजेक्ट बनाया। आ, गेम का नाम अभी मैंने फिक्स नहीं किया है, तो सो, मैंने प्रोजेक्ट तो बना लिया है, पर अब करूँ क्या? इतनी ज्यादा एम्प्टीनेस तो मेरी लाइफ में भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे कुछ भी रैंडमली नहीं बना सकता। इस बार मुझे प्रॉपर प्लानिंग करनी पड़ेगी ये गेम बनाने के लिए। ऐसा नहीं है कि मैंने बाकी गेम्स में प्लानिंग नहीं की थी, की थी बट माइंड में। हाँ, बस थोड़े पॉइंट्स नोट कर लिए थे पहले ही, बट इस बार ये नहीं चलेगा क्योंकि इन गेम डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा होने वाली है इस गेम में। तो मैंने गेम का स्ट्रक्चर राइट डाउन कर लिया है जिसे यूज करके हम लोग गेम में प्रोग्रेस करेंगे। सो मैंने सबसे पहले प्लेयर के लिए मूवमेंट बनाई using cube. Works nice. Let's implement multiplayer. हाँ मुझे पता है मल्टीप्लेयर होता है, बट मैं मल्टीप्लेयर ही बोलूंगा। सो, मैंने गेम में बेसिक मल्टीप्लेयर डाल दिया है एंड वर्क्स नाइस। सो हमारे गेम में बेसिकली ये होने वाला है कि पांच छह प्लेयर्स एक विलेज में फंस जाएंगे एंड उन सबको सर्वाइव करके इस विलेज से निकलना होगा। ये बस अभी के लिए बेस्ट कंसेप्ट है, बाकी इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो मैं अपकमिंग डायलॉग्स में बताता रहूंगा। बट अभी के लिए तुम ये अज्यूम कर सकते हो कि इन पांच छह प्लेयर्स में एक कर्स भी रहेगा जो इन सबको एक दूसरे को मारने के लिए मजबूर कर देगा। Now we need character. Uh, नहीं, चलो नया कैरेक्टर बनाते हैं। सो, मैं अभी के लिए सिर्फ एक बेस कैरेक्टर बना रहा हूँ जिसके साथ हम गेम टेस्ट कर पाएंगे, क्योंकि इस गेम में छह से ज्यादा कैरेक्टर लगेंगे। सो इसीलिए हम बेस कैरेक्टर बनाएंगे, बाद में जाके उसको केनिची जैसा पोकेमोन में तब्दील कर देंगे। Time saving tips. सो मैंने नया कैरेक्टर का मॉडल तो बना लिया है एंड uh, एक मिनट, अच्छा मायला न्यू और ओल्ड में फर्क क्या है बे?
<clears throat> अभी के लिए ये चल जाएगा। पूरा चोर लग रहा है ये। सो, इसको unity में डालने से पहले हमें चाहिए होंगे एनिमेशंस। वैसे तो मैं एनिमेशंस खुद से ही बना सकता हूँ, बट जो चीज़ पहले से बनी हुई है उसको फिर से क्यों बनाना। अरे वाह, ये सारे एनिमेशंस अब हमारे कब्जे में है। एंड मैंने प्लेयर को एनिमेशंस के साथ unity में डाल दिया है। एंड इस बार मैंने फर्स्ट टाइम लोकोमोशन ट्राई किया है जो I think अच्छा लग रहा है। एंड जंप एनिमेशन के बारे में बोलने की शायद ज़रूरत नहीं है, आ, बिल्कुल भी नहीं है। एंड सिंस मैं गेम फर्स्ट पर्सन के लिए बना रहा हूँ तो हमें सिर्फ प्लेयर के आर्म्स चाहिए, इसीलिए हमें प्लेयर के बाकी के पार्ट्स काटने पड़ेंगे। ये लिया घाव, लेग्स, छाती। चल बोल चमड़ा, कोई आखिरी इच्छा? भाई जी टी ए सेवन गंगा नहालू। So it's working in Unity. And मैंने प्लेयर के एनिमेशंस को सर्वर पे सिंक्रोनाइज कर दिया है, जिससे दोनों प्लेयर्स को सेम ही एनिमेशंस दिखेंगे। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है जो कि इस गेम के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, लेटेंसी। इसका मतलब जब मैं मूव करता हूँ तो दूसरे प्लेयर की स्क्रीन में ये अपडेट होने के लिए बहुत टाइम लगता है। This is called basic latency. साला इतने टाइम में तो मैं चार पांच बग सॉल्व कर दूँ, फेंक फेंकने रहा हूँ मैं। एनीवेज, बट लेटेंसी बहुत ज्यादा है एंड इसको कैसे हटाए इसके लिए मैंने बहुत रिसर्च की एंड मुझे ये पता चला कि इसको डॉज करने के लिए बहुत सारे मॉडर्न गेम्स एक स्पेशल टेक्निक का यूज करते हैं, क्लाइंट साइड प्रेडिक्शन। इस टेक्निक से दोनों प्लेयर की movement almost real time feel होती है एंड इसकी वजह से गेम में कोई चीट भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पे पहले क्लाइंट सर्वर पे मूव की कमांड भेजेगा एंड साथ में खुद भी मूव की कमांड चलाएगा। बट यहाँ पे मिस प्रेडिक्शन भी हो सकता है, तो सर्वर क्लाइंट को उसकी फिर से न्यू पोजीशन भेजता है जो सर्वर के साइड में है। सो इसकी वजह से अगर कोई गेम में हंड्रेड की स्पीड भी हैक कर ले तो सर्वर उसको उसके फिर से डिफॉल्ट स्पीड पे ला देता है। I know कि तुम्हारे सर के ऊपर से गया, बट कोई बात नहीं, ये नॉर्मल चीज है मेरे लिए। I know कि मुझे इस गेम में चीट की नीड नहीं है, क्योंकि बहुत से लोग चीट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि चीट करने के लिए चाहिए दीम। Let's continue. So let's add client side prediction. So मैंने कुछ आर्टिकल्स एंड ट्यूटोरियल्स देखे कि क्लाइंट साइड प्रेडिक्शन कैसे ऐड करें एंड मुझे इससे थोड़ा सा आइडिया आ गया है कि ये मेरे एग्जिस्टिंग प्लेयर पे कैसे अप्लाई होगा। So I did some scripting. Let's test. Server पे तो ठीक चल रहा है, चलो क्लाइंट का देखते हैं। What the fool, ये तो बिना चीट की चीट कर रहा है बे। और कोडिंग करनी पड़ेगी। चमाइल, अब कैमरे को क्या हुआ? अब पीछे क्यों जा रहा है? अरे अबे
Helikopter, helikopter.
अबे यार गाइज अब बहुत हो गया। मैं सात दिनों से इस बग को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ, साला सॉल्व तो नहीं हो रहा, पर ऊपर से अपनी फैमिली को और एक्सपेंड कर रहा है। अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये रहा बग और तेरी ऐसी की तैसी। Sometimes if you can't solve bugs mom, kill the mom. मैं क्यों मरूं, बग मरे। So I deleted my old script and made a new script, क्योंकि मुझे गिटहब से एक डेमो क्लाइंट साइड प्रेडिक्शन की स्क्रिप्ट मिली है। सो मैंने उसी लॉजिक समझकर अपने स्क्रिप्ट में डाल दिए हैं, like control C plus V noise.
हाँ, it's working. साला पक्षी उड़ जा साले यहाँ से। पता नहीं अब एनिमेशंस को क्या हो गया। सो, मैंने ये भी फिक्स कर दिया है, पता नहीं कैसे किया, but it's working nice. Now client side prediction is working good. सिर्फ ये चीज करने के लिए मेरे दस दिन वेस्ट हो गए, कोई बात नहीं। Let's add weapon pistol. अभी के लिए मैं स्केच फैब से ले रहा हूँ क्योंकि असली मॉडल में बाकी गन्स के साथ ही बनाऊंगा। सो, पिस्टल के लिए मुझे सबसे पहले चाहिए एनिमेशंस, क्योंकि हमारे कैरेक्टर के पास फिंगर्स है एंड मैं unity में फिंगर्स के आईके के साथ टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। सो, मैंने सबसे पहले मिक्सिमम पे पिस्टल के एनिमेशंस ढूंढे, क्योंकि जो चीज पहले सो, यहाँ पे तो पिस्टल के बहुत सारे एनिमेशंस है, बट जो मुझे चाहिए वो है नहीं, क्योंकि मेरा गेम फर्स्ट पर्सन है एंड यहाँ पे ऐसे बहुत सारे एनिमेशंस है जो मेरे एफ पी एस कैमरा को सपोर्ट नहीं करते। तो we can do this. So मैंने पिस्टल के लिए कुछ एनिमेशंस बनाए हैं, like pistol idle, walk, shoot and reload. And her gun के लिए एनिमेशंस डिफरेंट होंगी, मतलब मुझे हर गन के लिए सेपरेट एनिमेशंस बनाने होंगे। बट अभी सिर्फ पिस्टल है, so we can chill. And मैंने इसको unity में डाल के गन की शूट के लिए एक स्क्रिप्ट बनाई जिससे प्लेयर्स एक दूसरे को डैमेज कर पाएंगे। एंड अभी के लिए एक बुलेट ट्रेल भी डाल दी है जिससे बुलेट के विजुअल्स दिख पाए। And everything is working good. Since हमारा गेम सर्वाइवल गेम है, सो हमें चाहिए कुछ आइटम्स जिससे हम प्लेयर को हील कर पाएंगे। सो मैंने ब्लेंडर में डेमो के लिए कुछ मॉडल्स बनाए, अभी सिर्फ हेल्थ के आइटम्स बनाए हैं, बट गेम में इससे ज्यादा आइटम्स होने वाले हैं। एंड मैंने कंज्यूमेबल आइटम्स को कंज्यूम करने के लिए एक कंज्यूम एनिमेशन भी बनाई है। ये आ, ये बॉइल्ड एग है। <clears throat> And मैंने आइटम्स को सर्वर पे भी सिंक कर दिया है जिससे दोनों प्लेयर्स में आइटम की एग्जिस्टेंस सेम रहेगी। एक अंडा तेरा, एक अंडा मेरा, दो अंडे तेरे, दो अंडे मेरे, तीन अंडे तेरे, पैसा भी निकाल। नाउ हमें चाहिए इन्वेंटरी सिस्टम। एंड मैंने बहुत गेम्स में इन्वेंटरी देखी है, बट मुझे ज़्यादा आइडिया है नहीं कि एक प्रॉपर इन्वेंटरी कैसी होती है। सो मैंने यूट्यूब पे इसके रिलेटेड ट्यूटोरियल्स देखे एंड अभी मुझे पूरा आइडिया है कि एक प्रॉपर इन्वेंटरी कैसी बनती है। सो मैंने unity में अभी के लिए एक छोटी सी इन्वेंटरी बनाई एंड ये इन्वेंटरी इतनी अच्छी तो नहीं लग रही है, सो हम इसको बाद में जाके बदल देंगे, बट अभी टेस्टिंग के लिए बेस्ट है। एंड मैंने इसको भी नेटवर्क कर दिया है, सो इन्वेंटरी की सेम क्वांटिटी के आइटम्स प्लेयर्स एक दूसरे के साथ शेयर कर पाएंगे। भाई मेरे पास एमओ है, पिस्टल दो। मेरे पास एमओ भी है। एंड मैंने गेम में एमओ पिकेबल्स भी ऐड किए हैं, सो पूरे मैप में सिर्फ लिमिटेड अमाउंट ऑफ एमओ रहेगा। एंड मैं फिर से बता रहा हूँ कि ये सारे मॉडल सिर्फ प्रोटोटाइप के लिए है, असली वाले गेम में हमें इन सबको बदलना पड़ेगा जो कि हम अपकमिंग डेवलॉग्स में करेंगे। एंड गेम के लिए हमें विलेज का मैप भी बनाना होगा, सो वो भी हम आने वाले डेवलॉग्स में करेंगे। एंड इस devlog के लिए बस इतना ही। एंड अगर तुम्हारे पास गेम के लिए सजेशन है तो तुम लोग कमेंट्स में बता सकते हो, मैं जरूर रीड करूंगा। सो that's it, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।